अगर आप इन सभी शब्दों में कंफ्यूज रहते हो, इसका प्रयोग कैसे किया जाता है, इन सभी शब्दों के बीच क्या अंतर है, इस वीडियो में सीखेंगे। Use of voice versus sound, ये दोनों का मतलब आवाज होता है, इसे अलग-अलग तरीके से प्रयोग करते हैं। वॉइस का मतलब होता है आवाज, मतलब लिविंग थिंग, कोई भी सजीव, जैसे किसी व्यक्ति, व्यक्ति का आवाज मतलब वॉइस का यूज करेंगे। और Sound का भी मतलब होता है आवाज, इसका प्रयोग करते हैं नॉन लिविंग, मतलब किसी वस्तु का आवाज के साथ, कोई भी डिवाइस का आवाज के साथ। जैसे एग्जांपल है, तुम्हारा आवाज बहुत अच्छा है, तो सेंटेंस बनेगा your voice is so good. यहाँ पर वॉइस है किसी लिविंग का यूज किया जा रहा है, किसी व्यक्ति का आवाज है। मैं तुम्हारा आवाज सुन रहा था, I was hearing your voice. यहाँ पर तुम्हारा आवाज मतलब किसी व्यक्ति का आवाज है, इस वजह से वॉइस का यूज किया गया है। इस स्पीकर का आवाज बहुत गजब का है, तो सेंटेंस बनेगा the sound of this speaker is really amazing. यहाँ पर देखिए Sound प्रयोग किया गया है आवाज के लिए, यहाँ पर किसी वस्तु का आवाज है, किसी डिवाइस का आवाज है। मैं मोबाइल का आवाज चेक कर रहा था, I was checking the sound of phone. Phone की आवाज मतलब Sound ऑफ फोन। यहाँ पर Sound का प्रयोग किया गया है क्योंकि यहाँ पर किसी डिवाइस का आवाज है। I hope कि आप इसके बीच डिफरेंस समझ गए। See versus watch versus look, और ये तीनों का मतलब होता है देखना। अब इसे अलग-अलग कंडीशन में प्रयोग करते हैं, जैसे कि सी का मतलब होता है देखना, जनरली देखना, जैसे आप आंख है तो दिखाई तो दे ही देंगे। इसी बार से watch है, watch का भी मतलब है देखना, इसका मतलब होता है घूमती या चलती हुई चीजों को देखना, जैसे मूवी देखना, किसी चलती हुई ट्रेन को देखना, या फिर किसी चलती हुई कोई और चीजों को देखना। Look, look का मतलब होता है देखना, इसका मतलब होता है एक नजर से देखना, मतलब गौर से देखना। अब सेंटेंस बनाते हैं, मैंने तुम्हें बाजार में देखा, I saw you in the market. यहाँ पर जनरली देखने की बात है, बाजार में कई सारे लोग हैं, उस बीच मैंने तुम्हें भी देख लिया। उसने कल एक मूवी देखा या देखी, she watched a movie yesterday. उसने कल एक मूवी देखी। यहाँ पर watch यूज किया गया है क्योंकि यहाँ पर मूवी चलती हुई चीजें हैं, कोई रनिंग चीजें हैं। रमेश फोटो देख रहा था, Ramesh was watching at, Ramesh was looking at the picture. यहाँ पर look प्रयोग किया जाएगा क्योंकि फोटो जब देख रहे हैं तो एक नजर से देख रहे हैं, तो look का प्रयोग यहाँ पर किया जाएगा। चलती हुई चीजों के लिए watch और जनरली देखने के लिए सी। Hear versus listen, ये दोनों का मतलब होता है सुनना, लेकिन अलग-अलग कंडीशन में प्रयोग करते हैं। Hear का मतलब होता है सुनना, लेकिन ना चाहते हुए सुनना या किसी निर्जीव चीजों की आवाज को सुनना।
Listen का मतलब होता है सुनना, चाहकर सुनना या फिर ध्यान से सुनना। ध्यान से सुनना या चाहकर सुनना मतलब listen प्रयोग करेंगे। जैसे आप गाना सुनते हो तो वहां पर आप listen का प्रयोग करोगे। ऐसे आप किसी आवा-, किसी भी व्यक्ति की आवाज सुनते हो, किसी भी व्यक्ति से आप बात करते हो तो उसकी आवाज सुनते हो, वहां पर listen का प्रयोग करोगे। उसने गाड़ी की आवाज सुना, He heard the sound of van. यहाँ पर वैन की आवाज है, मतलब यहाँ पर हर्ड प्रयोग किया जाएगा। न चाहते हुए सुना, उसका, उसके पास कान है, मेरे पास कान है तो मैंने सुन लिया, न चाहते हुए सुना। अंकित गाना सुन रहा था, Ankit was listening to music. यहाँ पर listen प्रयोग किया जाएगा क्योंकि वो चाहकर सुन रहा था और ध्यान से सुन रहा था। तुम उसकी बातों को सुन रहा था, You were listening to his words. यहाँ पर देखिए लिसनिंग प्रयोग किया गया है क्योंकि उसकी बातों को वो सुनना चाहता था और ध्यान से सुन रहा था। Keep वर्सेस पुट, और कीप और पुट का मतलब होता है रखना, दोनों का मतलब होता है रखना। कीप का मतलब होता है फिजिकली या नॉन फिजिकली रखना। फिजिकली का मतलब हमारे हाथ में पेन है और मैंने टेबल पे रख दिया तो फिजिकली रखा। अब कोई बातें हैं मेरे पास और मैंने बातों को रखा, मतलब किसी को मैंने बात बताई, वहां पर भी कीप का यूज कर सकते हो। पुट का मतलब होता है ओनली फिजिकली रखना, जैसे कि हमारे पास मोबाइल है तो मैंने मोबाइल को बिस्तर पे रख दिया तो मतलब पुट का यूज करेंगे। मैंने बेड पर कंबल रखा, I put the blanket on the bed. Put का तीनों फॉर्म पुट ही होता है, कंफ्यूज नहीं करें। I kept the blanket on the bed. यहाँ पर फिजिकली रखने की बात है तो फिजिकली के लिए कीप और पुट दोनों प्रयोग कर सकते हो। रमेश कमरे में सभी किताबों को रख रहा है, Ramesh is putting all the books in the room. Ramesh is keeping all the books in the room. Keeping और पुटिंग दोनों प्रयोग किया जा रहा है क्योंकि फिजिकली रखने की बात है। इस मामले को अपने तक रखो, keep this matter to you. यहाँ पर नॉन फिजिकली की बातें हैं, यहाँ पर ओनली कीप का प्रयोग करेंगे। मैंने अपने शब्दों को रखा, I kept my words. I kept my words, मैंने अपने शब्दों को रखा। Say versus tell versus speak versus talk, इन सभी का मतलब कहीं ना कहीं बोलना या कहना होता है। तो इसके बीच अंतर क्या है? से का मतलब होता है कहना, मतलब सामान्यतः कुछ कहना, और टेल का मतलब होता है बताना, मतलब कोई चीज एक्सप्लेन करना। स्पीक का मतलब होता है बोलना, मतलब फॉर्म, फॉर्मल रूप से बोलना, फॉर्मल रूप से बोलना मतलब स्पीक का प्रयोग करेंगे।
और टॉक का मतलब होता है बात करना, मतलब इनफॉर्मल वे में बात करना। तो एग्जाम्पल से आप समझ पाओगे। इसे सुमन मुझसे बात करता है, सुमन स्पीक्स विद मी, या बात के मुझसे बात करता है या फिर मुझसे बोलता है, या पर फॉर्मल रूप से यहाँ पर बात करेंगे तो स्पीक का यूज करेंगे। वो रवि से बात करता है, ही टॉक्स टू रवि, या बात के टॉक का यूज किया गया है, किस वे में आप समझ सकते हो। उसने मुझसे कुछ कहा, he said to me something, यहाँ पर से का प्रयोग किया गया है, मतलब सामान्यतः जनरली कुछ कहना। मैं एक कहानी, मैंने एक कहानी बताया, आई टोल्ड अ स्टोरी, मतलब कहानी को मैंने एक्सप्लेन किया। वो मुझे सब कुछ बताती है, शी टेल्स मी एवरीथिंग, मतलब वो मुझे एक्सप्लेन करती है, सब कुछ एक्सप्लेन करती है। Send वर्सेस Dispatch, और ये दोनों का मतलब होता है भेजना, लेकिन अलग-अलग कंडीशन में। फर्स्ट है send का मतलब होता है भेजना, किसी संदेश या किसी इंसान को भेजना, और Dispatch का मतलब होता है किसी सामान को भेजना। जैसे आप एग्जांपल में समझ पाओगे, मैं तुम्हें उसके साथ भेज दूंगा, तो सेंटेंस बनेगा I will send you with him. यहाँ पर send का प्रयोग किया गया है क्योंकि किसी व्यक्ति को भेजने की बातें हैं। क्या तुमने उसे संदेश भेजा, तो सेंटेंस बनेगा did you send him message, did you send him message, क्या तुमने उसे संदेश भेजा। मैंने तुम्हें एक बैग भेजा है, I have dispatched you a bag. यहाँ पर बैग क्या है, एक सामान है, इसके लिए Dispatch का यूज करेंगे। मेरा सामान कंपनी ने भेज दिया, my the company dispatched my goods. Good का मतलब होता है गाइस सामान, गुड्स का मतलब होता है सामान, तो इसलिए कंफ्यूज ना करें। इस जगह पर चाहे तो आप प्रोडक्ट का भी यूज कर सकते हैं कि the company dispatched my product. Wake up versus get up, ये दोनों का मतलब जगना या उठना होता है। वेकअप का प्रयोग करते हैं जगना मतलब नींद खुल जाना, बिस्तर पे ही है और आंख खुल जाना मतलब वेकअप करना। और गेटअप का मतलब होता है बिस्तर से उठ जाना, फ्रेश हो जाना उठकर, मतलब बिस्तर को छोड़ देना। मैं सुबह पांच बजे उठता हूँ, I get up at five A M. वो सुबह वो छह बजे जगता है, he wakes up at six A M. यह बात के वेकअप का यूज किया गया है क्योंकि जगने की बात है, उठने की बात नहीं है।
Pick versus lift, और ये दोनों का मतलब होता है उठाना। अब देखते हैं कैसे प्रयोग करेंगे। पिक का मतलब होता है ऐसी कोई सामान जो हल्की हो, उसे उठाने के लिए पिकअप का यूज करेंगे या पिक का यूज करेंगे। और lift का मतलब होता है ऐसी कोई चीजें जो बहुत भारी हो। एग्जाम्पल है, इस बैग को उठाओ, pick this bag, pick this bag, इस बैग को उठाओ। मैंने वहां से मोबाइल उठाया, I pick the phone from there. यहाँ पर देखिए पिक यूज किया जा रहा है किसी हल्की चीजों को उठाने के लिए। किरण ने बस को उठा लिया, तो सेंटेंस बनेगा Kiran lifted the bus. Kiran ने बस को उठा लिया, कोई भारू भारी चीजों को उठा लिया। किरण कार उठाने जा रही है, Kiran is going to lift the car. यह पर के lift का प्रयोग किया जा रहा है उठाने के लिए, किसी भारी चीजों को उठाने के लिए। Weep versus cry, और ये दोनों का मतलब होता है रोना, लेकिन अलग-अलग कंडीशन में। अंतर क्या है? Weep का मतलब होता है धीरे-धीरे रोना और cry का मतलब होता है जोर से रोना। जैसे कि बच्चे रोते हैं तो बच्चे जोर से रोते हैं, और जब कोई बड़े लोग रोते हैं आंख से आंसू आ रहे हैं लेकिन आवाज नहीं होती, मतलब Weep होता है। बच्चे रो रहे थे, चिल्ड्रन वर क्राइंग। तुम क्यों रो रहे थे या फिर तुम क्यों रो रहे हो, why are you weeping. यहाँ पर वीपिंग से मतलब है आंख से आंसू आ रहे हैं लेकिन आवाज नहीं हो रहा, और यहाँ पर आंख से आंसू भी आ रहे हैं और जोर जोर से आवाज भी हो रहा है। वो रो रहा है, he is weeping. Costly versus expensive, और ये दोनों का मतलब होता है महंगा, लेकिन अलग-अलग कंडीशन में। वो कंडीशन क्या है? कॉस्टली का मतलब होता है जब सस्ती चीजें महंगी फील हो तो कॉस्टली होगा, और एक्सपेंसिव तब होगा जब कीमती चीजें हो, कोई भी चीजें रियल में कीमती हो, ज्यादा दाम का हो, एक्सपेंसिव होगा। यह मोबाइल महंगा है, दिस मोबाइल इज कॉस्टली, मतलब ये सस्ती है लेकिन ये महंगा है, महंगी लग रही है क्योंकि इसका प्राइस बढ़ गया है या फिर कुछ हो गया है। बैग महंगा है, the bag is expensive. Bike महंगा है, आ बाइक इज एक्सपेंसिव। तो ऐसे ही आप प्रयोग कर सकते हो। दोनों कंडीशन आपको पता है किस किस कंडीशन में क्या होता है। So guys, thanks for watching, that's all for today.